दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। 2024 कैसा होगा देश के लिए, देश की स्थिति कहां जाएगी? 2024 में चुनाव भी हैं, मोदी जी का भविष्य क्या होगा, खड़गे जी का क्या होगा, राहुल का क्या होगा, India गठबंधन का क्या होगा, मैं सब आपको सिलसिलेवार बताना चाह रहा हूं। पहली बात तो समझ लीजिए कि 2024 की शुरुआत भगवान शंकर के दिन सोमवार से हो रही है। पौष मास में कृष्ण पक्ष में पंचमी तिथि में 2024 का 2024 का जो योग है वो 8 है और 8 का स्वामी जो है वो शनि है। 8 का स्वामी शनि है। न्यूमरोलॉजी के हिसाब से 8 जो है वो शक्ति का वाहक है और 8 का स्वामी जो है शनि है। ज्योतिष शास्त्र की गणना जो है उसका अपना एक पैमाना है। एक तो ज्योतिष शास्त्र का है चंद्र राशिफल, दूसरा लग्न राशिफल, तीसरा नक्षत्र राशिफल, चौथा अंक राशिफल। इसके अलावा कुछ लोगों ने, नए लोगों ने, सेंट वैलेंटाइन लोगों ने एक नया राशिफल जोड़ दिया, लव फंडा या लव राशिफल। उसकी कोई भी ज्योतिष में वैल्यू नहीं है। अब जो लव राशिफल है उसके बारे में बता दें, अपने यहाँ जब शादियाँ होती थी तो पहले ही गुण सूत्र मिलाए जाते थे, उसके बाद शादियाँ होती थी। इतने गुण सूत्र मिल रहे हैं, 23 मिल रहे हैं, 16 मिल रहे हैं, 17, जितने ज़्यादा मिलते थे उतने अच्छे माने जाते थे। जब पति पत्नी में नहीं पटती थी तो भी गुणसूत्र मिलाए जाते थे, तो उससे लोग अलर्ट हो जाते थे। अपने यहाँ ये पहले से था, मगर उसको मार्केटिंग कर दी। ज्योतिष में मार्केटिंग नहीं है। ज्योतिष हमारा ग्रेट था, ग्रेट है, ग्रेट रहेगा। कॉमर्शियल लोगों ने उसको बिगाड़ा। अब आइए मोदी की क्या पोजीशन है। तो सबसे पहले हम ऊपर से आए प्रधानमंत्री मोदी की। 2024 में चुनाव भी हैं, क्या स्थितियां होंगी तो मैं आपको बता रहा हूं। पहली बात तो आप नोट कर लिए, 2024 में मोदी की स्थिति क्या होगी। मोदी की कुंडली में मंगल है, Narendra Modi की कुंडली में मंगल है और जिसके ग्रह में कुंडली में मंगल बैठा है उसका अमंगल कैसे हो सकता है। आपको जाने कितने लोग आए, बघेला आए, मोदी पे मुकदमे हुए, मनमोहन सिंह ने किए, राहुल जी ने किए, सोनिया जी ने किए, राहुल चुनाव हार गए। तमाम लोगों ने, चिदम्बरम ने किए, तमाम लोगों ने, मगर सबसे Modi अपने जिन जिन लोगों ने किए वो चुनाव नहीं जीत पाए, बड़ी बुरी स्थितियां हुई। आज चिदम्बरम की क्या स्थिति है? दूसरा, जन्म के समय, इनके जन्म के समय चंद्रमा मंगल दोनों ही कुंडली में पहले से हैं, तो आप समझ लीजिए क्या पोजीशन होगी। चंद्रमा और मंगल दोनों ही कुंडली में पहले से, पहले घर में। दूसरी बात आपको बताना है, पहले घर में है, वृश्चिक राशि में बैठे हैं। अब आप अंदाज लगा रहे चंद्रमा मंगल दोनों ही कुंडली में पहले से वृश्चिक राशि में Narendra Modi के राशि वृश्चिक राशि में बैठे हैं। दूसरा क्या है, ग्यारहवें घर में Modi के, Modi के ग्यारहवें घर में सूर्य, बुध, केतु और नेपच्यून है। अब आपको बताना है, नेपच्यून के बारे में लोग बहुत कम जानते हैं। जिसके भी ग्रह में बैठा होता है वो हमेशा गद्दी पे रहता है, ना कभी गद्दी से उतारा जाता जब तक जीवित रहता है। ये नोट कर लीजिए। नेपच्यून जो है वो माओ त्से तुंग के उस पे था, वाशिंगटन के उस पे था, फिडल कास्ट्रो के उस पे था, नेहरू जी के उस पे था। नेहरू जी भी तीनों बार जीवित जब तक रहे तब तक प्रधानमंत्री रहे, नेहरू जी के उसमें था। तमाम बड़े बड़े राजनयिकों के उसमें नेपच्यून था। ये Modi के ग्यारहवें घर पे विराजमान है और गुरु महाराज जो हैं वो चौथे पे हैं, चौथे पे। मतलब आपको बताना एक विलक्षण कुंडली है, लोगों ने इस पे ध्यान नहीं दिया। Modi की अगर आपको सही उसका आकलन लेना है तो आपको हम बतला दे रहे हैं कि इनका जो जन्म है वो बिल्कुल सही आपको जो गणना है वो ये है, 17 सितंबर 1950 को अभिजात अभिजीत मुहूर्त में बारह बजकर नौ मिनट साढ़े तीन सेकंड में इनका जन्म हुआ। साढ़े तीन सेकंड। अगर यहां से आप गणना लेंगे उस गणना के हिसाब से हम बतला रहे हैं। गुजरात के बड़नगर में हुआ था। वृश्चिक लग्न की इनकी कुंडली है, वृश्चिक लग्न की कुंडली है।
दूसरी आपको बताना है कि इनके उसमें गुरु महाराज चौथे घर पे विराजमान है। चौथे घर में शुक्र और शनि के आमने सामने बैठे हुए हैं। सबसे बड़ी बात, गुरु महाराज शुक्र और शनि के आमने सामने बैठे हैं। ग्रहों की स्थिति के कारण Modi की कुंडली जो है इतनी मजबूत है, शुभ योग बने हुए। और मैं आपको बता दूं, दुनिया के बहुत कम लोगों के अंदर ये थी, थी ये वाशिंगटन पे थी। ये चीज भगवान कृष्ण पे भी बोली जाती है। ये चीज, ये जो ग्रह थे ये हर्षवर्धन के उसमें थे, सम्राट विक्रमादित्य के उसमें थे, अशोक, राजा अशोक के समय भी थे ये योग। और ये एक ऐसा योग है जो बहुत बड़ा होता है। महाराजा रणजीत सिंह के भी ये योग था, महाराजा रणजीत सिंह के। दूसरी बात, चोल वंश के जो राजा थे जिनकी बराबर सत्ता चली, उनके भी था ये। उसमें कौन कौन से ऐसे वो हैं आप समझ लीजिए कि जो अपने आप में योग है, वो योग बहुत कम लोगों के एक साथ इतने। गज केसरी, गज केसरी जिसमें गणेश भगवान विराजमान है, गज केसरी। दूसरा मूसल, इनका जो मूसल योग है ये आपको बताना है, इसका जो छाया है इसकी वजह से ये पूर्वोत्तर भारत पे इस बार चूंकि आठ योग आता है 2024 का, पूर्वोत्तर भारत में बंगाल, पूरा नॉर्थ ईस्ट, उड़ीसा और बिहार में इनको आशातीत सफलता मिलेगी। उसकी वजह मूसल योग का सबसे ज़्यादा नुकसान है ममता बनर्जी को होगा, यह नोट कर लीजिए। गज केसरी है। इसके अलावा केदार योग है, केदार योग बहुत बड़ा योग, रोचक योग, रोचक योग, बोशी योग, भेड़ी योग, मतलब एक से चंद्र मंगल योग। लोगों ने ये नहीं बताया, बड़े बड़े पॉमिस्ट्री के जानकारों ने इन योग। इसके अलावा सुनिए नीच भंग योग, सबसे बड़ी बात ये, उसकी वजह से क्या है कि ये जो है कि समाज के अत दबे हुए तबकों को आत्मसात कर लेंगे, गले लगा लेंगे। यही योग भगवान राम को लंका से विजय दिला करके लाया था। उन्होंने केवट को तुरंत पैसे दिए, तुरंत पैसे दिए, उनको एक बेर खिला करके खा करके तो भगवान राम ने उनको बाकायदे कि बेर खट्टे तो नहीं है। तो ये सब चीजें ऐसे, ये नीच भंग योग जो है वो आप समझ लीजिए बहुत बड़ी है। ये निश्चित कर समझ लीजिए कि Modi कोई ऐसा काम जरूर करेंगे कि इस देश में जिसके कारण हम लोगों का शर्म सर से झुक जाता था, कि यहाँ पर यह कहा जाता था कि दबे कुचले लोगों के साथ ठीक से बराबरी का दर्जा नहीं मिल पाया। Modi के नेतृत्व में उन सबको मिलेगा। और ऐसा लगता भी है जो लोग वंचित वंचित लोगों के लिए ये योग और ऐसे राजा जो हुए हैं उनको बहुत ये योग। आपको मैं एक चीज और बतला रहा हूं, ये योग एक और राजा में था जो कुछ भी हो अच्छा उन्होंने किया है और उनकी अपना एक स्थान है। ये साहू जी महाराज पे था, तो साहू जी महाराज के राज में सभी को बराबरी का दर्जा मिलता था। ये योग एम जी रामचंद्रन के उस पे था, इसलिए एम जी रामचंद्रन ने आपने देखा होगा कुछ एक उनका अपना अलग। ये योग कमला जी पे था। तो इस योग का होना किसी भारतीय राजनीतिक नेता पे बहुत बड़ा मुकाम रखता है, बहुत बड़ा। ये योग भाजपा के किसी नेता पे नहीं रहा, ना अटल बिहारी वाजपेयी पे रहा, ना किसी पे नहीं रहा। ये आपको एक चीज, एक बहुत बड़ी। दूसरी आपको बताना है, इनके साथ अमर रोग है, अमर योग। अमर योग की बहुत बड़ी वैल्यू है, अमर योग। इसके अलावा कालट योग, काला योग, काले योग, काले योग की आप समझ काले योग की वजह से इनको बहुत मजबूती रहेगी। शंख योग, शंख, शंख क्या है? दो शंख थे आपको बता रहे हैं। महाभारत काल में एक शंख था अर्जुन के पास और एक शंख था कृष्ण के पास। एक का नाम गांडीव था और दूसरे का नाम पांचजन्य था, पांचजन्य। तो आपको बता रहे हैं पांचजन्य जो शंख है, ये शंख योग बहुत कम लोगों को हुआ है। और इस शंख योग का रहता है कि जब वो अपना शंख बजा देते थे तो महाभारत में रणभेरी तक और उसकी आवाज चांद तक जाती थी। घटोत्कच जैसे लोग सुन लेते थे, घटोत्कच जैसे लोग सुन लेते थे। ये योग Modi के उसमें है शंख योग। पांच जन एक पेपर भी इन लोगों का निकलता जो तब से लेके आज दिन तक चल रहा है, शंख योग। दूसरा क्या है? वरिष्ठ योग है, Modi पे वरिष्ठ योग है। हम आपको बता रहे हैं कि Modi, इसके अलावा आपको बहुत दुखद बता दे, आईएनडीआई गठबंधन में कुछ लोगों का नाम चला, इसमें से तीन लोगों के में मार्केश योग है, मार्केश योग है। Rahul Gandhi के जो कुंडली देखने पे साफ जाहिर होता है कि प्रधानमंत्री बनने के उनके चांसेस नहीं है। अब आता है कि इनकी कुंडली के हिसाब से 2024 पे क्या है। इनकी कुंडली के हिसाब से साफ है कि शुक्र शनि के साथ शत्रु स्थान पर बैठा है, यह Modi के लिए हमेशा नुकसानदायक होगा। शुक्र शनि के साथ शत्रु स्थान पर बैठा, ऐसी परिस्थिति में क्या पोजीशन होती है कि आदमी की अपनी पत्नी से, भाइयों से, उनसे नहीं पटती, मगर ऐसे राजा बहुत सफल होते हैं।
ऐसे राजा बहुत, ये योग अर्जुन और कृष्ण में भी था, तो उनकी कौरवों या अपने सब रिश्तेदारों से नहीं पटती थी। यही पोजीशन ये, परंतु इसका इनके राजनीति पे कोई असर नहीं पड़ेगा। अब आपको बता रहे हैं, इनकी योग कुंडली के हिसाब से 2025 और 26 में Modi कोई इंटरनेशनल लेवल पे बहुत बड़े काम करेंगे, ये आप नोट कर लीजिए, कोई भी नहीं रोक सकता। अब आपको बता रहे हैं इन सब का क्या, 2024 का योग 8 आता है, 2024 और 24 है सर, 24 इनको जो सम है 14 और 24 इनके लिए वरदान हो जाएगा। अब हम आपको बता रहे हैं Modi का कैसे शुरुआत हुई। 1974 में समग्र क्रांति में जब जयप्रकाश नारायण ने आह्वान किया तो Modi उस समय फॉर्म पे आए, इनको कमान सौंपी गई। उसके बाद चौरासी में जब सिखों का वो हुआ तो Modi को सबसे ज्यादा बुरा लगा। चौरासी में इन्होंने काफी अच्छा इनको जंप मिला। उसके बाद चौरानवे में इन्हें जंप मिला और चौरानवे के बाद 2004 में जंप मिला और 2004 के बाद ये आप सुनिए बढ़ते चले गए। 2014 में देश के प्रधानमंत्री बन गए और 2024 में इनके लिए बहुत ज्यादा शुभ होने जा रहा है। दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती Modi को प्रधानमंत्री बनने से, ये नोट कर लीजिए, चूंकि इनके ग्रह कहते हैं, मगर 2025-26 में बहुत। और आपको बताना है संयुक्त राष्ट्र संघ व विश्व के बहुत बड़े नेता होंगे। 2026 में संभव है Modi इंटरनेशनल लेवल के लीडर्स हो जाएंगे। और 2026 में ये भी कर सकते हैं कि Modi अपनी एज का वो हवाला करके पूरे उसमें, मगर कहीं पे कोई वो BJP के उस पे नहीं वो आएगा। अब आपको बताना है कि और लोगों का भविष्य क्या है। है कि आपको भारत का जो पोजीशन है वो भविष्य आगे अच्छा है। गायत्री मंत्र में भी, भी 24 अक्षर हैं और वो ऊर्जामान है और 2024 है। जो लोग गायत्री मंत्र का जाप करेंगे 2024 में उनको सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा उनको आराम मिलेगा। दूसरी बात आपको बताना है, ये 2024 12 बजे लग्नेश बुध में बुध देवता, देवताओं के अधिपति श्री गणेश जी, बुध देवता पे ये हो रहा है 2021। तो आपको बता रहे हैं बुध देवता की वजह से बुध देवता इनके Modi के और भाजपा के, के लिए अनुकूल है। इनकी भाजपा की कुंडली और Modi की कुंडली देखने। अब आपको बता दें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है उससे ज़्यादा मजबूत है हमारा ज्योतिष, उससे ज़्यादा मजबूत है ज्योतिष विज्ञान। हमने बहुत पहले कर दिया था, सूर्य की परिक्रमा हम लोग करते हैं, चांद मेरा भाई है, मेरा टुकड़ा है, ये नहीं है। दशमलव हम लोगों ने पहले निकाल लिया था, जीरो हम लोगों ने निकाला। हमारे जंतर मंतर इसके गवाह हैं। हमारे ज्योतिष में आकाश से लेके पाताल तक हम लोग पूर्णिमा और अमावस्या में पूजा करते थे, उस दिन खामोश रहते थे, उसी दिन ज्वार भाटे आते हैं।
तो हमारा ज्योतिष जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से भी तब भी आगे था, आज भी। आपको बता रहे हैं कि गीता के दसवें विभूत भाग में ग्यारहवें में विश्व दर्शन में संजय से कुंडली के लिए बिछुड़ाया गया। ये कौन, किसने बिछुड़ाया था? अश्वत्थामा ने। दूसरा किसने बिछुड़वाया? बड़े बड़े उन लोगों ने बिछुड़वाया जो बड़े लोग थे। दुर्योधन ने बिछुड़वाया, द्रोणाचार्य जी ने बिछुड़वाया और धृतराष्ट्र जी ने, सबने इनसे संजय से कुंडली तो बिछुड़वाई थी। और आपको बता रहे योग का जो बन रहा है, योग संक्रामक रोगों पे भी विजय मिलेगी।